हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। <clears throat> नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो अपने जो चल रहा था बच्चों फिजिक्स का चैप्टर नंबर सात पार्ट नंबर चार अपने हिंदी मीडियम के लिए आज discuss करने जा रहे हैं। तो देखो इसमें क्या है, सबसे पहले अपने दो पॉइंट समझते हैं। जो आपको कल मैंने टॉपिक करवाया था बायो सावर्ट का नियम, उसके बिल्कुल लास्ट में अगर आपने पढ़ा हो तो एक थ्योरी सी लिखी हुई है, ठीक है। उस थ्योरी को मैंने सरल रूप में लिखा है, यहाँ पे सिंपल रूप में आपको समझ आ जाए। बुक से इतना नहीं पल्ले पड़ता कि वो कहना क्या चाह रहा है, कुछ बातें पल्ले पड़ जाती हैं लेकिन पूरी वो क्लियर नहीं हो पाती, तो उसको आप इस तरीके से याद रख सकते हो। देखो उसने कहा है कि बायो सावर्ट का नियम और कुलाम के नियम में दो तो अंतर हैं और दो समानताएं हैं, ठीक है। दो तरीकों से तो वो समानताएं हैं उनमें और दो ही उसमें अंतर हैं। तो अब उसने क्या है कि I D L अल्पांश ले लिया, डी क्यू ऐसे करके कुछ बता रखा है, तो आपको वैसे कुछ नहीं याद रखना, आपको डायरेक्ट याद रखनी है कि समानताएं क्या है दोनों नियमों में। कुलाम का नियम किसके लिए था? विद्युत क्षेत्र के लिए था, और ये चुंबकीय क्षेत्र के लिए। सबसे पहला जो समानता है वो है आवेशों से कोई ना कोई क्षेत्र उत्पन्न होता है। भाई दोनों ही नियमों में अपने क्या लेते हैं, आवेश लेते हैं। अब एक में तो गतिमान लेते हैं, एक में स्थिर लेते हैं, वो तो अलग बात है, लेकिन होता तो दोनों में क्या है, आवेश ही है। और आवेश से कोई ना कोई क्षेत्र उत्पन्न होता है, एक में विद्युत क्षेत्र हो जाते हैं, एक में चुंबकीय। हालांकि दोनों क्षेत्र होते अलग अलग हैं, लेकिन है तो कोई ना कोई क्षेत्र ही वो। तो इस कारण की दोनों में आवेशों को, आवेशों के कारण कोई ना कोई क्षेत्र उत्पन्न होता है। दूसरी समानता है कि दोनों ही नियम व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करते हैं। व्युत्क्रम वर्ग इनवर्स स्क्वायर लॉ का, कि क्या कि इसमें जो ई होता है विद्युत क्षेत्र आपका, वो भी क्या होता है, जो उससे दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। और बी या डी बी जो आपने कल पढ़ा था, डी बी लिख लो या बी लिख लो, एक ही बात है। तो बी भी क्या होता है आपका, आर स्क्वायर के वर्ग के, सॉरी आर के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। समझ आई? तो ये दो समानताएं। अब अंतर देख लो क्या है इसमें। अंतर जो है इसमें वो ये है कि दोनों में उत्पन्न क्षेत्रों की दिशा में अंतर होता है। भाई ये जो विद्युत क्षेत्र आपका, अगर मान लो आपको मैं एक प्लस क्यू आवेश के कारण कहूं, तो इसके कारण आप इसमें विद्युत क्षेत्र को दिखाते कैसे हो, विद्युत बल रेखाओं से दिखाते हो ऐसे, ठीक है, विद्युत बल रेखाओं से दिखाते हो। तो ये क्या है, एक आवेश के कारण उत्पन्न विद्युत क्षेत्र है। लेकिन अगर आप चुंबकीय क्षेत्र की बात करते हो तो अगर मान लो प्लस क्यू आवेश आपका इस दिशा में जा रहा है या माइनस क्यू जा रहा है, तो चुंबकीय क्षेत्र आपका ऐसे आता है यहाँ पे। वो आप आगे पढ़ोगे भी कैसे आता है, लेकिन ऐसे आता है वो कुंडलीकार रूप में। अब यहाँ तो क्या हो गया, इसकी दिशा अलग होगी, आप त्रिज्यीय दिशा बोलते थे इसको, यानी सहकेंद्रीय वृत्तों के रूप में आगे बढ़ता है, तो इसको अपने त्रिज्यीय दिशा बोलते थे।
ठीक है, त्रिज्यीय दिशा होती है और यहाँ पे बात अलग हो जाएगी। इसकी दिशा निकालने के अभी अपने आज नियम ही पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो आपको इस चक्कर में नहीं पढ़ना कि कैसे दिशा अलग होती है, आपको बस याद रखना दिशा अलग होती है। और दूसरा, विद्युत क्षेत्र में स्थिर आवेश के कारण जो विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है और गतिमान आवेश के कारण चुंबकीय क्षेत्र, ये भी अंतर है, ठीक है। इसमें स्थिर आवेश की बात होती है और इसमें गतिमान आवेश की बात होती है। ये दो समानताएं और अंतर हो गए हैं बच्चों इसमें। समझ आई बात आपके? अब क्या है कि आज का टॉपिक अपने स्टार्ट करते हैं। ये कल वाला टॉपिक था जो थोड़ा सा रह गया था। तो अब देखो बच्चों, अपने निका आज का जो टॉपिक है मेन, वो है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा। तो चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा निकालने के कुल चार नियम हैं, ठीक है ना। वैसे आगे और भी नियम आएंगे, लेकिन यहाँ पे एक बार अपने चार नियम पढ़ेंगे और चारों नियम अलग-अलग चीजों के लिए है कि अलग-अलग चीजों में अपने चुंबकीय क्षेत्र का मान कैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट है, सबसे पहले नंबर पर जो नियम है वो है स्नो नियम, ठीक है। अब आपको स्नो का मतलब बर्फ समझते होगे, लेकिन यहाँ पे स्नो का नियम, स्नो का अर्थ है यहाँ पे एस से मतलब है साउथ, ठीक है, एन से मतलब है नॉर्थ यानी उत्तर, ओ मतलब साइलेंट है यहाँ पे, और डब्ल्यू से मतलब है वेस्ट, स्नो नियम में, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है वो समझो आप। स्नो नियम अपने को कहता है कि यदि आपके किसी परिपथ में जो धारा का मान है या किसी तार में धारा का मान है वो क्या है, दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित हो रही है धारा आपकी। जैसे आपने ऑर्स्टेड का प्रयोग पढ़ा था, बस उसी ऑर्स्टेड के प्रयोग पर यह नियम आधारित है। जैसे ही मान लो ऑर्स्टेड के प्रयोग का मैं पहला पहला डायग्राम बनाता हूं, ये यहाँ पे एक ए बी तार थी, ठीक है, और ये यहाँ पे धारा नियंत्रक लगा हुआ था, ये की थी, ये आर एच था और ये बैटरी थी पॉजिटिव नेगेटिव। यहाँ आपने एक चालक तार लगाया था ए बी, और यहाँ आपने एक चुंबकीय सुई रखी थी बिल्कुल इसके नीचे, ठीक है, ये चुंबकीय सुई रखी थी। तो जब आपने यहाँ पे कुंजी लगाई तो अब इस परिपथ में धारा प्रवाहित होने लग गई ऐसे, ठीक है। तो आपको मैंने कहा था कि आपको दिशा अगर निकालनी है तो ये वाली दिशा आपने नॉर्थ मानी थी, ये वाली नॉर्थ मानी थी और ये वाली साउथ मानी थी। तो अब नॉर्थ के बिल्कुल इधर इधर वाली साइड मैं कहता हूं तो वो ईस्ट होती है राइट साइड में, ठीक है, और ये होती है वेस्ट। तो आपकी जो यहाँ पे धारा है वो कहाँ से, साउथ से नॉर्थ यानी दक्षिण से उत्तर की ओर धारा आपकी प्रवाहित हो रही है। तो अगर किसी परिपथ में जो धारा है वो दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही हो, जैसे यहाँ पे ये साउथ है और इधर नॉर्थ है, दक्षिण से उत्तर की ओर जा रही हो, तो जो यहाँ पे चुंबकीय सुई है चुंबकीय सुई का जो एन सिरा है वो किस दिशा में विक्षेपित हो जाता है, वो आपकी ऐसी आई थी चुंबकीय सुई, ठीक है। ये एन सिरा थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है और एस नीचे, मतलब कि इस दिशा में चला जाता है। और ये वाली दिशा कौन सी है, यहां से अगर इस दिशा में जा रहा है नॉर्थ से, तो आप कहोगे पश्चिम दिशा में या वेस्ट दिशा में चला जाता है। तो वही है, इसी पर यानी ऑर्स्टेड के प्रयोग का जो पहला उसने पहली बार प्रेक्षण लिया था वो वाला ही है ये कि अगर किसी परिपथ में, ये नियम किस पर लागू होता है, आपको कह दूं परिपथ पर, या आप कह सकते हो किसी तार पर, ठीक है, तार पर लागू होगा कि अगर किसी परिपथ में या तार में जो धारा है वो साउथ से नॉर्थ की ओर बह रही है या दक्षिण से उत्तर की ओर बह रही है, तो जो उसमें चुंबकीय सुई, सुई अगर उसके नीचे रखे, अपने रखनी कहाँ पे है, तार के नीचे रखनी है आपको, ये तार है आपकी इधर वाली और तार के नीचे रखनी है। तो चुंबकीय सुई को अगर अपने तार के नीचे रखें तो चुंबकीय सुई का एन ध्रुव, चुंबकीय सुई का एन ध्रुव पश्चिम की ओर विस्थापित हो जाता है। समझ आई बात आपको, ठीक है। अब आपके सामने एक डायग्राम आएगा बुक का, आपके पास बुक की फोटो आएगी, बुक में जो स्नो नियम का कथन लिख रखा है, क्योंकि मैं बुक से करवा रहा हूं, देखो जो नियम होते हैं उसको मैं चेंज नहीं कर सकता। तो <clears throat> इस साइड आपके पास यहाँ पे आ जाएगी फोटो। मैं पढ़ रहा हूं स्नो नियम, स्नो रूल, चालक तार में धारा प्रवाह के कारण इसके निकट उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र में स्थित कंपास सुई, जो ये कंपास सुई ये वाली, इसके उत्तरी ध्रुव में विक्षेप की दिशा स्नो नियम से ज्ञात कर सकते हैं। मतलब अगर आपकी तार में धारा प्रवाहित हो रही है और यहाँ पे कंपास वाली सुई पड़ी है तो आप इसमें क्या है, विक्षेप की दिशा निकाल सकते हो। तो इस नियम के अनुसार यदि तार में धारा प्रवाह दक्षिण से उत्तर की ओर हो रहा है, दक्षिण से उत्तर की ओर हो रहा है, तो अभीष्ट तार कंपास सुई के ऊपर है, और जो कंपास सुई के ऊपर होनी चाहिए तार, ऐसे नहीं भी कंपास सुई यहाँ पे होनी चाहिए और ये यहाँ पे, ऐसे नहीं। तो क्या है, चुंबकीय सुई का उत्तरी ध्रुव पश्चिम की ओर विक्षेपित हो जाता है, यानी ये एन सिरा है जो पहले यहाँ पे ऐसे था, अब वो थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, यानी पश्चिम दिशा की ओर विस्थापित हो गया है। समझ आई बात। अब ये नियम हो गया। अब आते हैं अपने दूसरे नियम पर। समझ आई बात, दूसरा नियम, और दूसरा नियम है दाएं हाथ के अंगूठे का नियम। ठीक है, मैं इधर ही लिख रहा हूं, उस साइड इसलिए नहीं लिख रहा क्योंकि उस साइड आपकी आज फोटो आएगी जो <clears throat> आपकी जो बुक है उसमें से। तो देखो बच्चों, आपके लिए मेहनत कर रहा हूं इतनी, तो आपका फर्ज बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखो। कल आपने अच्छा रिस्पॉन्स दिया, इसी तरह आगे भी आज भी आप इतना ही अच्छा रिस्पॉन्स दोगे। तो अब जो दाएं अंगूठे का नियम है वो क्या कहता है, आ, दूसरा जो नियम है दाएं हाथ के अंगूठे का नियम, यही है ना, दाएं हाथ के अंगूठे का नियम।
ठीक है, ये भी क्या है, धारावाही चालक तार पर लगता है। धारावाही चालक तार पर ये वाला नियम आप लगा सकते हो, तार पर, ओनली तार पर। अब ये नियम क्या कहता है कि अगर मान लो आपका जो तार है उसमें धारा प्रवाहित हो रही है इस साइड आई, और आप दायां हाथ आपका, अब देखो आप मेरे सामने बैठे हो, आपको मेरा दायां है वो बायां दिख रहा है और बायां दायां दिख रहा है, ठीक है ना, क्योंकि आप मेरे सामने हो इस टाइम। तो अब मेरा ये वाला दायां हाथ है वैसे तो, लेकिन आपको बायां दिख रहा होगा, तो इसको मैं ऐसे दिखाता हूं। ये आपका क्या है, ये मेरा क्या है, दायां हाथ है। इस दाएँ हाथ का आपको अंगूठा है वो धारा की दिशा में रखना। मान लो ये तार है तो इसमें अंगूठे को धारा की दिशा में रखो ऐसे, ठीक है। अब आप अंगुलियाँ मोड़ दो अपनी, तो जो आपकी मुड़ी हुई अंगुलियाँ हैं ऐसे मोड़ोगे तो ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को प्रदर्शित करेंगी। तो अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि यहाँ इस मान लो पी बिंदु आपका यहाँ पे है, तो यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा आप क्या कहोगे, आप कहोगे कि देखो सर यहाँ पे तो क्या है, हमने अंगूठे को धारा की दिशा में रखा तो उंगलियाँ अंदर की ओर जा रही हैं, ऐसे अंदर की ओर, ऐसे है ना, तो अंदर की ओर ही मुड़ रही है ना उंगलियाँ। तो आप कहोगे कि सर ये क्या है, तल के लंबवत, तल के लंबवत अंदर की ओर, अंदर की ओर है। और अगर मैं कहूँ कि आप ये पी बिंदु इधर लो, तो अब देखो आपको अंगूठा ऐसे ही रखना है, लेकिन इस पी बिंदु पर जब आप इसको घुमाओगे, आपको अंगूठे सॉरी उंगलियों को घुमाना है, तो इस दिशा में तो उंगलियाँ ऐसे अंदर जा रही हैं, और अगर आपने तार को ऐसे पकड़ रखा है, ये तार है, अब आपने ऐसे धारा की दिशा में आपने तार को पकड़ लिया, तो अब आप देखो अगर पी पॉइंट इस साइड है तो आपकी उंगलियाँ अंदर जा रही हैं, और अगर इस साइड इधर वाली साइड बात करता हूँ ऐसे उंगलियों को घुमा के, तो उंगलियाँ बाहर आ रही हैं ऐसे घूम के, इस साइड अंदर जा रही हैं और इस साइड बाहर आ रही हैं। तो आप कह सकते हो कि इस पी पर तल के लंबवत बाहर की ओर दिशा होती है, जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा थी, तल के लंबवत बाहर की ओर, ठीक है। तो अब आप एक चीज यहाँ पे ऑर्स्टेड के प्रयोग वाली सिद्ध होगी। क्या सिद्ध होगी कि ऑर्स्टेड ने कहा था कि अगर आप चुंबकीय सुई में विक्षेप है, अगर आपने नीचे रख रखी है सुई और उसमें विक्षेप ऐसे आ रहा है, ये एन सिरा उसका ऐसा है, इसी सुई को उठा के यहाँ पे रखते हो तो आपका विक्षेप बदल जाता है। मतलब तार के नीचे रखी तो अलग दिशा, ऊपर रखी तो अलग दिशा। वही चीज यहाँ पे है, अगर इसी तार को ऐसे मैं घुमा दूँ तो तार के नीचे अलग दिशा आ रही है और तार के ऊपर उससे विपरीत दिशा आ रही है।
तो यहाँ पे ये स्पष्ट होता है कि एक ही तार के एक साइड जो दिशा होती है, दूसरी साइड उसके विपरीत दिशा होती है चुंबकीय क्षेत्र की। और वैसे चुंबकीय क्षेत्र की दिशा इसमें ऐसे स्प्रिंग नुमा होगी, ये ऐसे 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 ऊपर जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे धारा जाएगी ना, चुंबकीय क्षेत्र उसके साथ गुलाई में चलता जाएगा, जैसे स्प्रिंग होता है। तो आप तार के चारों तरफ एक स्प्रिंग खड़ा कर दो तो वो स्प्रिंग आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बताएगा, या आप कह सकते हो कि चुंबकीय बल रेखाओं को बताएगा जो कि आपके आगे आएंगी। तो अब इसका अपने स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं और आपकी बुक में डायग्राम भी दिया हुआ है। अब अगर मैं मान लो इसको धारा की दिशा को ऐसे ले लेता हूं, तो अब आपको दाएं हाथ को ऐसे रखना होगा, ऐसे, ठीक है। तो अब इस साइड उंगलियां अंदर जाएंगी और इस साइड से क्या आएंगी, बाहर आएंगी। तो जो अंदर की ओर दिशा आ रही थी अब उसी में क्या आ रही है, बाहर की ओर। तो आपको ये वाला नियम भी लगाना आना चाहिए, आपको ऐसे रखना होगा हाथ को, ठीक है। ऐसे रखा था यहां तो, और यहां आपको ऐसे रखना होगा हाथ को, दाएं हाथ को, समझ आई। तो देखो आपके सामने इधर आ भी गया होगा दाएं हाथ के अंगूठे का नियम, कि इस नियम के अनुसार यदि किसी धारावाही चालक तार को दाएं हाथ से इस प्रकार पकड़ा जाए कि अंगूठा विद्युत धारा की दिशा को प्रदर्शित करे, अंगूठा आपका किसको प्रदर्शित करेगा, अंगूठा आई की दिशा को, आई की दिशा को अगर प्रदर्शित करे तो जो आपकी मुड़ी हुई उंगलियां हैं, मुड़ी हुई उंगलियां वो किसको प्रदर्शित करेंगी, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को, ठीक है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को ये वाली उंगलियां प्रदर्शित करेंगी। अब जैसे आपकी जो आपकी बुक है उसमें दिखा रखा है डायग्राम, आप देख भी रहे हो, तो ये वाली दिशा हो गई है। समझ आई बात, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपका नियम है वृत्ताकार धारावाही चालक, वृत्ताकार धारावाही सॉरी धाराओं के लिए दाईं हथेली का नियम। तो देखो नेक्स्ट जो नियम है वृत्ताकार धाराओं के लिए दाईं हथेली का नियम। वृत्ताकार धाराओं के लिए दाईं हथेली का नियम, ठीक है। और ये नियम किसके लिए लगता है, वृत्ताकार धारावाही चालक के लिए, वृत्ताकार धारावाही चालक के लिए, या इस वृत्ताकार धारावाही चालक को एक नया नाम पढ़ोगे आप, कुंडली के लिए, वृत्ताकार धारावाही कुंडली के लिए। कुंडली मतलब तार को ऐसे मोड़ दो आप, वो कुंडली बन जाती है एक, ठीक है ना।
कुंडली बोल देते हैं उसे। तार जो आपकी सीधी तार होती है ना, उसको ऐसे स्प्रिंग टाइप मोड़ दो आप, उसको कुंडली कहेंगे। या उसका एक गोलाई कर दो, गोल कर दो, तो तब आपका विद्युत क्षेत्र चेंज हो जाएगा। मान लो आपने ऐसे तार ले रखी है और अब इस तार को आपने ऐसे गोला बना दिया, तो यहाँ चुंबकीय क्षेत्र का मान अलग होगा और इसके कारण अलग होगा, ऐसे भी चेंज हो जाता है, ठीक है ना। कैसे क्यों चेंज होता है वो आप आगे पढ़ोगे, इसके फॉर्मूले सहित पढ़ोगे आप, तब आपको पता लग जाएगा। तो अब ये वाला नियम है, ये वृत्ताकार धारावाही चालक के लिए लगता है, मतलब कुंडली के लिए लगता है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस चीज के लिए कौन सा नियम लगेगा। पहला स्नो नियम परिपथ के लिए या जब कंपास दी हुई हो तब लगता है। दूसरा नियम जो दाएँ हाथ के अंगूठे का नियम है वो आपका कब लगता है, जब आपको एक तार दी हुई हो, तार पर ही लगेगा और किसी पर नहीं। ये वाला नियम लगेगा कुंडली पर, वृत्ताकार धारावाही कुंडली। तो अब आपका कोई वृत्ताकार धारावाही कुंडली या आप इसको लूप कह सकते हो, धारावाही लूप। लूप क्या होता है, जिसमें एक ही फेरा हो। जैसे ये वृत्ताकार धारावाही कुंडली है और वृत्ताकार धारावाही लूप है, मतलब एक तार को आपने ऐसे जोड़ दिया, ये रिंग जिसको वल्या बोल देते हैं, ठीक है, वल्या इस प्रकार से तार है और इसमें आपने धारा प्रवाहित करवा दी। अब इसमें धारा दो तरीके से प्रवाहित हो सकती है, या तो ऐसे क्लॉकवाइज दिशा में और या ऐसे एंटी क्लॉकवाइज दिशा में, ठीक है। तो अब इसके कहने का मतलब है भी ये वाला जो नियम है इसको लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो एक कुंडली होनी चाहिए। तो अब अगर इस कुंडली में आपके पास क्या है, मान लो क्लॉकवाइज दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, ऐसे ऐसे प्रवाहित हो रही है, तो आपको जिस दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, मान लो आई धारा ऐसे प्रवाहित हो रही है, तो उस दिशा में आपको ये दाएँ हाथ की उंगलियों को मोड़ना है। क्या करना है, क्लॉकवाइज दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है तो दाएँ हाथ की उंगलियों को आपको ऐसे मोड़ना है। तो जब आप मोड़ोगे तो जो आपका अंगूठा होगा, धारा की दिशा में उंगलियों को मोड़ा तो अंगूठा क्या है, आपका चुंबकीय क्षेत्र को दिखाएगा। तो आपके पास सबसे ज्यादा कंफ्यूजन यही होता है, दाएँ हाथ के अंगूठे के नियम और वृत्ताकार धाराओं के लिए दाईं हथेली का नियम। उसमें क्या था पिछले नियम में, अंगूठा धारा की दिशा में रखना था और उंगलियाँ चुंबकीय क्षेत्र को बताती हैं, लेकिन इसमें आपको उंगलियाँ क्या करनी है, धारा की दिशा में मोड़नी है, जिस दिशा में धारा मुड़ रही है मोड़नी है, तो आपका जो अंगूठा है वो चुंबकीय क्षेत्र बताएगा। तो अब ऐसे अगर मैंने रख रखा और इसमें क्लॉकवाइज धारा बह रही है तो जो चुंबकीय क्षेत्र होगा आपका क्या होगा, अंदर की ओर होगा, तल के लंबवत अंदर की ओर। समझ आई बात। और अगर एंटी क्लॉकवाइज ऐसे बह रही है धारा, ये एंटी क्लॉकवाइज है ना ऐसे, तो एंटी क्लॉकवाइज धारा बह रही है तो अंगूठा आपका क्या होगा, इधर आ जाएगा। मतलब आप कहोगे कि इस कुंडली के कारण जो किसी भी बिंदु पर जो आप चुंबकीय क्षेत्र निकालोगे तो वो इस दिशा में होगा। समझ आई बात। तो अब आपके सामने जो डायग्राम बना रखा है वो ऐसे बना रखा है कि या तो आपके पास ऐसे हो और या आपके पास क्या हो, ऐसे हो। तो ये क्या है, ऐसे रख रखा है, इसको ऐसे रख रखा है, समझ आई बात। तो इसको ऐसे रख रखा है तो आपको क्या करना होगा, ऐसे मोड़ना होगा अपनी उंगलियों को। जैसे अगर ऐसे रख रखा है और धारा इसमें ऐसे जा रही है तो उंगलियों को मोड़ो, तो जो चुंबकीय क्षेत्र है वो आपका ऊपर की ओर यानी बी वेक्टर ऐसे आएगा, ये आई है। और अगर आपका उल्टी दिशा में धारा प्रवाहित हो रही है, ऐसे हो रही है, ठीक है, ऐसे हो रही है, तो जो आपका उंगलियों को मोड़ो तो अंगूठा नीचे की ओर यानी बी वेक्टर आपका नीचे की ओर होगा। समझ आई बात, ठीक है, मुझे उम्मीद है समझ आ गया होगा। अब इसका नियम पढ़ लो आप कि इस नियम के अनुसार जो आपके सामने आ भी गया है कि इस नियम के अनुसार यदि किसी धारावाही वृत्ताकार कुंडली में दाएँ हाथ की मुड़ी हुई उंगलियाँ धारा प्रवाह की दिशा को प्रदर्शित करती हैं, यानी मुड़ी हुई उंगलियाँ धारा प्रवाह को दिखाएँ, तो अंगूठा क्या है, चुंबकीय क्षेत्र को दिखाता है। यानी इसमें अंगुली आपको क्या करेगी, आई की दिशा को प्रदर्शित करेगी, और अंगूठा आपका क्या करेगा, बी की दिशा को प्रदर्शित करेगा, पिछले से उल्टा नियम। समझ आई बात। तो इसके लिए आपको दिखाया भी हुआ है इसमें कि अगर इस प्रकार तार पड़ी हुई हो, डायग्राम आपके सामने है, तो <clears throat> आप क्या कर सकते हो, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकाल सकते हो। समझ आई इतनी बात। अब नेक्स्ट देखो नियम अपने पढ़ते हैं, लास्ट नियम आज का। अब नेक्स्ट देखो नियम जो आज का लास्ट नियम है बच्चों क्या है, मैक्सवेल का कॉर्क पेच नियम। ये नियम सबसे कम यूज होता है और इसको ज़्यादा स्टूडेंट यूज भी नहीं करते क्योंकि थोड़ा कंफ्यूजिंग है ये, ठीक है। लेकिन फिर भी इसको समझते हैं कि आपके पास एक स्क्रू है और वो स्क्रू कैसा है आपके पास, यानी पेच है जो आप पेच लगाते हो, ठीक है, नट कसते हो ना, वो वाला नट आपके पास, और वो कैसा है, दक्षिणाव्रत पेच है, दक्षिणाव्रत पेच है। यानी कि इसको क्या करोगे आप, जब क्लॉकवाइज दिशा में घुमाओगे तो ये आगे की ओर जाएगा, पेच कसते हो ना ऐसे आप, तो इधर घुमाओगे तो आगे जाएगी, उसको दक्षिणाव्रत पेच बोल देते हैं, ठीक है। तो अब अपने क्या करेंगे कि दक्षिणाव्रत आपके पास पेच होना चाहिए और इस पेच को अगर अपने इस प्रकार घुमाएँ कि ये धारा की दिशा में आगे बढ़े, ये वाला पेच धारा की दिशा में आगे बढ़े, ठीक है, तो जो इसके घुमाने की दिशा होगी वही क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। जो इसके घुमाने की दिशा है ना, वही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। मतलब कि देखो जैसे इस तार में आई धारा प्रवाहित हो रही है, ऊपर की ओर जा रही है, मान लो ये तार ऐसे पड़ी हुई है, ठीक है, ऐसे है, और आई धारा अंदर की ओर जा रही है, तो आपको यहाँ पे पेच कसना है। तो अब धारा की दिशा, धारा अंदर की ओर जा रही है तो पेच को अंदर अंदर बढ़ाने के लिए आपको ऐसे घुमाना पड़ेगा। तो जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो जाएगी वो क्या होगी आपके पास, इस प्रकार होगी, घूमने की दिशा ऐसे, ठीक है, ऐसे घूमने की दिशा क्या होगी, चुंबकीय क्षेत्र की इसकी दिशा हो जाएगी। और अगर आपकी धारा मान लो विपरीत दिशा में प्रवाहित हो रही है, मान लो ऐसे कि ऐसे तार रख रखा है और धारा बाहर आ रही है, तो इस पेच को आपको उल्टा घुमाना पड़ेगा। ठीक है, तो उल्टा जो घुमाने की दिशा होगी वही क्या हो जाएगी, इसकी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा हो जाएगी। तो अब देखो यहाँ पे क्या लिख रखा है, इस नियम के अनुसार यदि दक्षिणावर्त कॉर्क पेच को इस प्रकार घुमाया जाए कि इसकी नोक चालक में बहने वाली विद्युत धारा की दिशा में आगे बढ़े, तो जिस दिशा में पेच को घुमाने के लिए अंगूठे को घुमाना पड़ता है वही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करता है। ठीक है, मतलब कि आपका अंगूठा जिस साइड जाएगा, ऐसे अंगूठे से पेचकस को पकड़ते हो ना, मान लो अंदर की ओर इसको धकेलना है तो आपका अंगूठा इधर घूमेगा, इधर घूमेगा तो मतलब जो धारा की दिशा है, अब देखो आपको ऐसे करना है, यहाँ पे ऐसे तार पड़ी है और इस तार में इस साइड धारा प्रवाहित हो रही है और यहाँ पे पेच पड़ा है, तो पेच को आगे घुमाना आपको, तो इस साइड घुमाओगे ऐसे तो आपका अंगूठा इस साइड जा रहा है, यानी आपका जो अंगूठा है जब आप इसको घुमाओगे तो ऐसे घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है, देखो समझ आई, घूम रहा है। पहले आपका अंगूठा यहाँ था और अब वो यहाँ पे जा रहा है, मतलब इस साइड क्या है, तल के लंबवत, यानी इस साइड जो आपका है तल के लंबवत अंदर की ओर जा रहा है, ये आपका अंगूठा लंबवत अंदर की ओर जा रहा है। और इस साइड जब आप मान लो आपकी जो धारा की दिशा है, सॉरी, जब आपका अंगूठा पूरा ऐसे घूम जाएगा तो इस साइड जो अंगूठा है वो बाहर की ओर आएगा, यानी इधर जो दिशा होगी वो तल के लंबवत बाहर की ओर होगी। और दूसरी चीज, तल के लंबवत अंदर की ओर दिशा दिखाने के लिए आपको ये निशान यूज करना है, और तल के लंबवत बाहर की ओर दिशा दिखाने के लिए आपको ये वाला नियम यूज करना, ये वाला जो चिन्ह है वो यूज करना है। तल के लंबवत बाहर की ओर, तल के लंबवत अंदर की ओर, या आपको डायरेक्ट काटा और डॉट लगा हुआ भी मिल सकता है। तो डॉट का मतलब होता है तल के लंबवत बाहर की ओर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है, मतलब ऐसे है बोर्ड से बाहर निकलती हुई, और एक्स का मतलब है बोर्ड के अंदर की ओर है। समझ आई बात? तो ये नियम इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है और ना ही आपको ज्यादा माथा मारने की जरूरत है। अगर समझ आए तो ठीक है, नहीं तो आप धारावाही तार में दिशा जो निकालनी है इस नियम से, इस नियम से निकालोगे और कोई नियम आपको लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये था बच्चों आपका आज का टॉपिक। तो <clears throat> इसको देखो आपके सामने आ भी गया होगा पहले, और बुक में जो दिया हुआ है वो आपको मैंने पढ़ के बता भी दिया है, तो बुक वाला आपके सामने आ भी गया होगा, अगर नहीं भी आया, मैं फोटो लगानी भूल भी गया तो चलो कोई बात नहीं, आप बुक से पढ़ लेना इसको, ठीक है। तो यहाँ तक तो इस चैप्टर का था बेस, अभी बेस ही चल रहा था। अब इसके बाद आपके डेरिवेशन स्टार्ट होंगे, ठीक है ना। तो डेरिवेशन आपको बहुत अच्छे तरीके से करनी है। नेक्स्ट वीडियो में बहुत बड़ा डेरिवेशन, इसके बड़े-बड़े डेरिवेशन है और इन डेरिवेशनों को करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तीन तीन चार चार पाँच पाँच बार आपको रफ कॉपी में लिख के देख के करना पड़ेगा। इस चैप्टर को याद करने का यही तरीका है, ज़्यादा से ज़्यादा लिख के देखो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day dear student.